Hi everyone, welcome to SSC INSIGHT. तो फाइनली mts 2020 का आंसर की आ चुका है। जो सभी लोग पूछ रहे थे कि कब आएगा कब आएगा mts का आंसर की, तो mts का एग्ज़ाम एंड हुआ था सेकेंड नवंबर को, आज ट्वेल्थ नवंबर है। जनरली सात से दस दिन का अंदर अंदर ही SSC आंसर की दे देता है एंड आज टेंथ डे है, तो एकदम ठीक टाइम पे ही आंसर की आ चुका है, ठीक है। तो ये पहला वाला जो नोटिस है वही है आपका आंसर की का नोटिस। तो यहाँ पे बोला गया है कि आपका एग्ज़ाम हुआ था फिफ्थ अक्टूबर से सेकेंड नवंबर तक, ठीक है। तो आप नीचे लिंक है, यहाँ पे लिंक है, ये लिंक पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना आंसर की मिल जाएगा। एंड और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज से, मतलब आज छः बजे से एटीन्थ नवंबर को छः बजे तक कोई भी अगर रिप्रेजेंटेशन डालना है, मतलब अगर कोई भी ऐसा आंसर जो आपको लग रहा है कि इनकरेक्ट दिया है SSC ने, ऐसा अगर आपको लग रहा है तो आप उनके उनके रिप्रेजेंटेशन डाल सकते हैं अपने जो लॉजिक है वो दिखा के, ठीक है। तो ये आपको अगर करना है तो एटीन नवंबर के आगे आगे ही करना होगा और बाकी आपको रिस्पॉन्स शीट जो है वो आप एटीन तक ही वो फैसिलिटी अवेलेबल है, फोर्थ पॉइंट पे लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपका mts 2020 का ही है, ये सबमिट करना है, सबमिट करना है तो, तो आपको यहाँ पे यूज़र आईडी, मतलब आपके जो एडमिट कार्ड था, एडमिट कार्ड में जो लिखा है वो यूज़र आईडी आपको यहाँ पे डालना है। एडमिट कार्ड में मेंशन होता है, ठीक है। पासवर्ड आपका जनरली डेट ऑफ बर्थ ही होता है, तो वहाँ पे देख के आपको यहाँ पे लॉगिन करना है, ठीक है। तो ऐसे आप अपना आंसर की डाउनलोड कर सकते हो। एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपका रॉ स्कोर क्या हो रहा है, ठीक है। सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना कि आपका रॉ स्कोर कितना हो रहा है। एंड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एकदम फर्स्ट में ही मेरा मेल आईडी मिल जाएगा, asksscinsight@gmail.com, ठीक है। सभी स्मॉल लेटर में है ये। जीमेल में, ये मेल आईडी में आप अपना आंसर की मुझे सेंड कर सकते हो। अगर आपका इच्छा है तो आप ये आपका आंसर की सेंड कर सकते हो। मैं आपका आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ नहीं करूँगी, आपका आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ ना करते हुए मैं आपका आंसर शीट कंपाइल करके, जितना भी मुझे मिलेगा कंपाइल करके वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इसमें सभी का ही भला होगा क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी होता है। रिसेंट ईयर्स का जो भी एग्ज़ाम्स होता है वो सभी का आंसर की आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि वो सब रिसेंट ईयर्स से ही लगभग मिलता जुलता क्वेश्चंस आता है नेक्स्ट एग्ज़ाम्स में, ठीक है। तो आपका आंसर की मुझे ईमेल करना asksscinsight@gmail.com, ये ईमेल आईडी में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के एकदम फर्स्ट में ही मेरा मेल आईडी मिल जाएगा, ठीक है। आपको एकदम एनोनिमसली आपका answer key share किया जाएगा, ठीक है। एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपका रॉ स्कोर कितना हो रहा है, ठीक है। तो चलो अपना आंसर की आ चुका है, देख लो। Okay, all the best, that's all, thank you.